पहला क्वेश्चन है, हाल ही में उत्तर प्रदेश सरकार ने कहाँ जल मेट्रो सेवा शुरू करेगी? तो कहाँ उत्तर प्रदेश सरकार जो है कहाँ जल मेट्रो सेवा शुरू करेगी? तो बी ऑप्शन राइट होगा, अयोध्या में उत्तर प्रदेश सरकार जो है जल मेट्रो सेवा शुरू करेगी। अयोध्या में राम मंदिर में प्रतिष्ठा के साथ शहर में कार्यकलाप की जुटी योगी सरकार अब सरयू में वाटर मेट्रो चलाएगी। अयोध्या की सरयू नदी में जल्द ही पर्यटक वाटर मेट्रो से सफर कर सकेंगे। सरयू के किनारे संत तुलसी घाट में अत्याधुनिक सुविधा में लैस वाटर मेट्रो करीब चौदह किलोमीटर का सफ़र, चौदह किलोमीटर का सफ़र गुप्ततार घाट तक तय करेगी, जिसमें एक साथ लगभग पचास यात्री जल विहार का आनंद उठा सकेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? दूसरा क्वेश्चन है, हाल ही में पुदुचेरी के नए सचिव कौन बने हैं? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन सी राइट होगा, शरद चौहान। ये हैं शरद चौहान जो कि पुदुचेरी के नए मुख्य सचिव बने हैं। और एनसीएल इंडिया लिमिटेड के नए वित्त निदेशक प्रसन्न कुमार आचार्य बने हैं। UPSC के सदस्य के रूप में शीलवर्धन सिंह को नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? तीसरा क्वेश्चन है, हाल ही में भारत ऊर्जा सप्ताह 2024 कहाँ शुरू होगा? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन बी राइट होगा, गोवा में भारत ऊर्जा सप्ताह 2024 शुरू हुआ है। अब बात है गोवा की, तो ये है मैप में गोवा। गोवा की कैपिटल क्या है? पणजी गोवा की कैपिटल है। सीएम कौन है? प्रमोद सावंत। प्रमोद सावंत यहाँ के मुख्यमंत्री हैं। और गवर्नर कौन है? P S P S Sreedharan. P S Sreedharan यहाँ के गवर्नर हैं। अब बात है गोवा की, तो गोवा के काजू को जीआई टैग मिला है। <coughs> गोवा के काजू को जीआई टैग मिला है। गोवा के मुख्यमंत्री ने स्वयं पूर्ण ई बाजार भी लॉन्च किया है। गोवा में दसवीं शताब्दी का कदम्ब शिलालेख भी मिला है। भारत का पहला लाइट हाउस उत्सव गोवा में हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, चौथा क्वेश्चन है, हाल ही में महिलाओं की एयर राइफल्स में सोनम मस्कर ने कौन सा पदक जीता है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन सी राइट होगा, रजत पदक जीता है। ये है सोनम मस्कर जिन्होंने एयर राइफल में रजत पदक जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? पांचवा क्वेश्चन है, हाल ही में किसे टी आर ए आई के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन बी राइट होगा, अनिल लाहोटी। ये है अनिल लाहोटी जिन्हें टी आर ए आई का अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है। अब बात है टी आर ए आई, तो इसकी फुल फॉर्म क्या होती है? Tele telecom regulatory authority of India.
इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? इसका हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है। और इसकी स्थापना कब हुई थी? 1997 में, दो बीस फरवरी उन्नीस सौ संतानवे में इसकी स्थापना हुई थी। 29 जनवरी को केंद्र सरकार ने I R S E officers Anil Kumar Lahoti को telecom regulatory authority of India का चेयरमैन नियुक्त किया है। सितंबर 2023 में पूर्व चेयरमैन पी डी बघेला को दो साल का कार्यकाल पूरा होने के बाद ट्राई चेयरमैन का पद खाली थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, छठवां क्वेश्चन है, भारत की पहली मौखिक गर्भ निरोधक गोली बनाने वाले व्यक्ति का निधन हुआ है, उनका क्या नाम है? तो इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन ए राइट होगा डॉक्टर नित्या आनंद। ये हैं डॉक्टर नित्या आनंद, जिन्होंने केंद्रीय औषधि अनुसंधान संस्थान लखनऊ के पूर्व निर्देशक और देश की पहली गर्भ निरोधक गोली सहेली बनाने वाली वैज्ञानिक पद्मश्री पुरस्कार विजेता डॉक्टर नित्यानंद का निन्यानवे वर्ष की उम्र में निधन हो गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गणतंत्र दिवस परेड 2024 किस झांकी ने प्रथम स्थान हासिल किया है? तो ऑप्शन सी राइट होगा, संस्कृति मंत्रालय की झांकी ने। संस्कृति मंत्रालय की झांकी ने। भारत लोकतंत्र की जननी विषय पर झांकी ने गणतंत्र दिवस परेड 2024 में प्रथम स्थान प्राप्त किया है। आईजीएनसीए ने बड़े उत्साह के साथ घोषणा की है। संस्कृति मंत्रालय की इसकी झांकी ने गणतंत्र दिवस समारोह परेड 2024 में पहला पुरस्कार हासिल किया है, जो कि सांस्कृतिक प्रतिनिधित्व के क्षेत्र में एक महत्वपूर्ण जीत भी है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? आठवां क्वेश्चन है, हाल ही में किसने 2023 में वैश्विक वाहन निर्माता के रूप में अपना वर्चस्व बरकरार रखा है? तो इस क्वेश्चन का right answer option B right होगा, टोयोटा ने। ठीक है ना। प्रसिद्ध जापानी वाहन निर्माता निर्माता टो, टोयोटा ने 2023 में एक बार फिर दुनिया की सबसे ज़्यादा बिकने वाली कार निर्माता के रूप में अपना स्थान सुरक्षित कर लिया है। यह उपलब्धि वैश्विक ऑटोमोटिव बाजार में टोयोटा के निरंतर प्रभुत्व और नवाचार, गुणवत्ता और ग्राहक संतुष्टि के प्रति इसकी प्रतिबद्धता को रेखांकित करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नौवां क्वेश्चन है, हाल ही में अजाली असोमनी किस देश के चौथी बार राष्ट्रपति चुने गए हैं? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन सी राइट होगा, कोमोरोस। अब मैप में ये है कोमोरोस, जो कि हाल ही में प्रधान राष्ट्रपति कौन चुने गए हैं? अजाली असोमोनी। अब इसकी कैपिटल क्या है? मरौनी है इसकी कैपिटल। करेंसी क्या है? फ्रैंक है, फ्रैंक इसकी कैपिटल है, ठीक है, करेंसी है।
नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में एक समंदर मेरे अंदर नामक किताब किसने लिखी है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन बी राइट होगा संजीव जोशी। ये है संजीव जोशी जिन्होंने एक समंदर मेरे अंदर नामक किताब लिखी है, ठीक है ना। अब चित्रा बनर्जी ने भी an uncommon love the early life of Sudha and Narayan Murthy नामक पुस्तक लिखी है, ठीक है ना। ट्विंकल खन्ना ने अपनी नई पुस्तक वेलकम टू पैराडाइज भी लॉन्च की है। राकेश राकेश पाठक द्वारा लिखित पुस्तक सिंधिया और अठारह सौ सत्तावन का विमोचन किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? ग्यारहवां क्वेश्चन है, हाल ही में गेल ने किस देश के साथ दस वर्षीय एलएनजी समझौता किया है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन ए राइट होगा यूएई। अब बात है यूएई की, तो ये है मैप में यूएई। इसकी कैपिटल क्या है? अबू धाबी है इसकी कैपिटल। करेंसी क्या है? यूएई दिरहम। प्राइम मिनिस्टर कौन है? मोहम्मद बिन राशिद अल मकतौम। प्रेसिडेंट कौन है? मोहम्मद बिन जायद अल नहयान यहाँ के प्रेसिडेंट है। अब बात है यूएई की, तो <clears throat> इससे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देख लेते हैं। भारत सरकार ने यूएई में भारत पार्क बनाने की योजना बना रहा है। भारत और यूएई के बीच डेजर्ट साइक्लोन 2024 सैन्य अभ्यास राजस्थान के थार में आयोजित किया गया था। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। प्रधानमंत्री मोदी अबू धाबी में बीएपीएस हिंदू मंदिर का उद्घाटन करेंगे। दुनिया के सबसे बड़े सिंगल साइड और सौर ऊर्जा संयंत्र का उद्घाटन यूएई में किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? बारहवां क्वेश्चन है, हाल ही में इसरो ने कहा इनसेट थ्री डी एस उपग्रह लॉन्च करेगा? तो श्रीहरिकोटा, सी ऑप्शन राइट होगा, श्रीहरिकोटा में लॉन्च करेगा। अब बात है इसरो की, तो इसरो की फुल फॉर्म क्या होती है? इसरो की फुल फॉर्म होती है the Indian space research organisation. इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? इसका हेडक्वार्टर है बेंगलुरु में। बेंगलुरु में इसका हेडक्वार्टर है। और इसकी स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ उनहत्तर में इसकी स्थापना हुई थी। पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर में इसकी स्थापना हुई थी, ठीक है ना। इसके चेयरपर्सन कौन है? एस सोमनाथ। एस सोमनाथ इसके चेयरपर्सन है। और फाउंडर कौन है? तो विक्रम साराभाई इसके फाउंडर हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन है तेरहवां क्वेश्चन है, किस देश के पूर्व प्रधानमंत्री को दस साल की सजा सुनाई गई है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन बी राइट होगा, पाकिस्तान, ठीक है ना। पाकिस्तान के पूर्व प्रधानमंत्री इमरान खान को साई, साइफर केस में दस साल की सज़ा सुनाई गई है। पाकिस्तान के अखबार डॉन की एक रिपोर्ट के मुताबिक पूर्व सीएम इमरान खान के अलावा देश के पूर्व प्रधानमंत्री शाह महमूद कुरैशी को भी इस केस में दस साल की सज़ा सुनाई गई है। अब बात है पाकिस्तान की, तो ये है मैप में पाकिस्तान। पाकिस्तान की कैपिटल क्या है? इस्लामाबाद है यहाँ की कैपिटल। प्रेसिडेंट है आरिफ अलवी है प्रेसिडेंट, और प्राइम मिनिस्टर की बात करें तो शहबाज शरीफ, शहबाज शरीफ यहाँ के प्राइम मिनिस्टर हैं, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन है चौदहवां क्वेश्चन है, एल एन टी ने कहाँ सौर ऊर्जा संयंत्र स्थापित करने का ऑर्डर मिला है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन ए राइट होगा, दुबई। एल एन टी यानी लॉर्सन एंड ट्रूबो को दुबई में सौर ऊर्जा संयंत्र स्थापित करने की परियोजना का ठेका मिला है। कंपनी ने बी एस ई को दी गई जानकारी में बताया है कि इस परियोजना के तहत दुबई यानी संयुक्त अरब अमीरात में सौर फोटोवोल्टेइक संयंत्र स्थापित करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? पंद्रहवां क्वेश्चन है, कतर ने किस देश के साथ पंद्रह साल तक गैस की आपूर्ति समझौता किया है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन सी राइट होगा, बांग्लादेश, ठीक है ना। अब बात है बांग्लादेश की, तो ये है मैप में बांग्लादेश। बांग्लादेश की कैपिटल क्या है? ढाका। करेंसी क्या है? बांग्लादेशी टाका। प्राइम मिनिस्टर कौन है? शेख हसीना। शेख हसीना जी यहाँ की प्राइम मिनिस्टर हैं। और प्रेसिडेंट यानी प्रेसिडेंट की बात करें तो मोहम्मद शहाबुद्दीन, मोहम्मद शहाबुद्दीन, मोहम्मद शहाबुद्दीन यहाँ के राष्ट्रपति हैं। अब बात है बांग्लादेश की, तो बांग्लादेश से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्या बनेंगे? बांग्लादेश ने अंडर नाइनटीन एशिया कप का खिताब भी जीता है। भारत और बांग्लादेश की नौसेना के नौसेना ने बोंगो सागर तेईस का आयोजन किया है। बांग्लादेश के प्रधानमंत्री ने बांग्लादेश के प्रधानमंत्री ने पदम ब्रिज रेल लिंक का उद्घाटन किया है। पदम ब्रिज रेल लिंक का उद्घाटन किया है। भारत और बांग्लादेश के बीच संयुक्त अभ्यास संप्रति मेघालय में शुरू हुआ है। संप्रति ग्यारह मेघालय में शुरू हुआ है, ठीक है ना। आशा करता हूँ कि आज की यह वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें व अपने उन दोस्तों को शेयर करें जो कंपटीशन एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, उनको इस वीडियो से काफ़ी मदद मिलेगी। हमारे आप Instagram page critical study three one को फॉलो कर सकते हैं और daily current affairs वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। धन्यवाद।